नमस्कार, मेरा नाम है Vivek Sharma, मैं एक Social Entrepreneur हूँ। आपसे मिलता हूँ बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे और बात करता हूँ कैंसर की और मेंटल health की। आज है 14 जुलाई, शुक्रवार, और हम हैं कोर्टयार्ड मैरियट इस होटल में, जहाँ पे एक कॉन्फ्रेंस चल रही है lung master class in lung cancer. And मेरे साथ हैं Dr. Radhika Banka, जो कि एक रेस्पिरेटरी फिजिशियन हैं, और हम बात करने वाले हैं डॉक्टर साहब से, जानेंगे काफ़ी कुछ। उसके पहले मैं चाहूँगा डॉक्टर साहब आप अपना एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दीजिए, सो that जो आपको पहली बार देख रहे हैं वो जाने कि वो किससे मुखातिब हैं।
करेक्ट। नमस्ते, मेरा नाम Dr. Radhika Banka है। अ, जैसे विवेक जी ने कहा, I am a respiratory physician. मैं हिंदुजा हॉस्पिटल में प्रैक्टिस करती हूँ, both Mahim and Khar. And thank you Vivek ji for having me here.
Doctor साहब ये बताइए कि जैसे हम बोलते हैं ना कि स्क्रीनिंग, मतलब कोई चीज़ जो है, अक्सर जैसे कैंसर की जब हम बात करते हैं तो फिल्मों में भी बड़ा दिखाया गया कि अरे आप पहले आए तो आए होते तो कुछ किया जा सकता था, अब तो कोई उम्मीद नहीं है, काइंड Of thing.
Ji.
मतलब इसने बड़ी बड़ा डिप्रेशन दिया है इस, इस सेंटेंस ने, इस डायलॉग ने हमारी सोसाइटी में। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि अगर हम स्क्रीनिंग की बात करें तो क्या ये पॉसिबल है? Because कुछ कुछ कैंसर्स हैं ऐसे, जैसे ब्रेस्ट कैंसर है या ओवेरियन कैंसर, आप ज़्यादा जानते होंगे उसके बारे में। तो जब हम lung cancer की बात करते हैं तो क्या स्क्रीनिंग पॉसिबल है, संभव है क्या?
So hundred percent lung cancer के लिए भी स्क्रीनिंग पॉसिबल है। uh, और बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज़ में, विदेशों में, स्पेशली यूएस और यूरोप में बहुत सारी स्टडीज़ भी हुई है जिसमें दिखाया है कि स्क्रीनिंग lung cancer के लिए पॉसिबल है और उसके फ़ायदे भी है। सो uh, जैसे uh, आपने करेक्टली बताया, ब्रेस्ट कैंसर के लिए हम मैमोग्राम करते हैं, ओवरीज के लिए हम एक ब्लड टेस्ट करते हैं, वैसे lung cancer के लिए हम सीटी स्कैन करते हैं। पर जो सीटी स्कैन में जो हम डोज यूज़ करते हैं सीटी स्कैन करने के लिए, वो काफ़ी कम यूज़ करते हैं, तो इसे हम उसे लो डोज सीटी स्कैन कहते हैं।
हम्म।
सो, जो एक एक वो भी धारणा भी रहती है कि जितना ज़्यादा रेडिएशन उतने ज़्यादा you know radiation से इटसेल्फ कैंसर की नुकसान होते हैं, कैंसर की संभावनाएं बढ़ जाती है।
नुकसान होते हैं।
पर इसके लिए तो ये लो डोज सीटी स्कैन करते हैं जिसमें हम हाई रिस्क इंडिविजुअल्स, तो जनरली हमने you know बहुत कॉमनली सुना है कि कैंसर्स भी जो सिगरेट पीते हैं, स्मोकर्स में हमें ज़्यादा दिखते हैं।
हम्म।
तो जैसे हम ये हाई रिस्क पॉपुलेशन को अगर टारगेट करें स्पेसिफिकली जो जिन्होंने काफ़ी सालों तक सिगरेट पिया है, और उनका हम ये लो डोज सीटी स्कैन कराए साल भर साल, सो एक साल, फिर उसके बाद दूसरा साल, फिर तीसरा साल, और उनको हम काफ़ी सालों तक फॉलो अप करें, तो विदेशों की स्टडीज़ में दिखाया है कि ऑलमोस्ट 20 से 25% तक फ़ायदा होता है कि हम lung cancer के कारण मौत बता, बचा सकते हैं। सो डेफिनेटली ये बहुत ही uh, आवश्यक है और ये डेफिनेटली एक पॉसिबिलिटी है कि lung cancer के लिए स्क्रीनिंग हो सके। पर हमारे कंट्री में ऑलरेडी बहुत सारी you know बाधाएं हैं इसको लेके, सो दैट्स द रीज़न कि वो बहुत रूटीनली इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है अभी तक।
हम्म, हम्म। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बताया कि जो सिगरेट स्मोकिंग करते हैं या जो स्मोकर्स हैं उनको ये कराना चाहिए। कोई एज ग्रुप भी डिसाइडेड है कि मतलब, या कोई भी व्यक्ति जो है, या कुछ ऐसा भी है कि कितने लंबे समय से वो उसने कंजम्पशन किया हो?
सो, बहुत ही अच्छा सवाल है और इसमें जनरली जो सब स्टडीज़ में दिखाया है कि 50 साल की उम्र से लेके पचहत्तर साल की उम्र तक वो स्क्रीनिंग करते हैं, और जिन्होंने एटलीस्ट you know 30 साल तक से ज़्यादा सिगरेट्स पी है और 20 सिगरेट पर डे, तो हम उसे एक पैक ईयर हम कैलकुलेट करते हैं।
हम्म
सो बेसिकली जिन्होंने 20 सिगरेट और 30 साल तक पी है उतने वो स्मोकर्स को हम टारगेट करते हैं, प्लस जिन्होंने लास्ट 10 से 15 साल में छोड़ी है सिगरेट उन्हें भी हम टारगेट करते हैं।
हम्म
सो जनरली हम ये एरिया को फोकस करते हैं, पर ऑफ कोर्स हमारे कंट्री में स्पेशली बहुत सारी औरतों को भी Lung Cancer होता है जिन्होंने सिगरेट नहीं पी है, uh, तो उसके लिए भी रिस्क फैक्टर्स बोलते हैं कि अगर फैमिली में किसको Lung Cancer है तो फिर भी स्क्रीनिंग हम कर सकते हैं।
करेक्ट जी। हम्म
सो, ये सब डेटा भी जो है हम ये सब वेस्टर्न कंट्रीज से एक्स्ट्रापोलेट कर रहे हैं, उनका डेटा हम अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि हमारे कंट्री में अभी तक हमारे पास स्क्रीनिंग के लिए क्या डेटा होना चाहिए वो है नहीं।
हम्म
बट हाँ, मोटा मोटी अगर आप मुझे पूछे तो डेफिनेटली स्मोकर्स जिन्होंने तीस साल, बीस तीस साल सिगरेट पी है, बीस से तीस सिगरेट्स पर डे, उन्हें हम जनरली फोकस करेंगे।
हम्म हम्म हम्म
एंड ऑफकोर्स वो अंडरलाइंग हेल्दी होने चाहिए। सो, क्योंकि अगर Lung Cancer Screening का मेन मकसद है कि हम Lung Cancer को जल्दी स्टेज में पकड़ें, और वो जल्दी स्टेज में अगर हम पकड़ेंगे तो फिर वो उसका ट्रीटमेंट होता है कि वो लंग का थोड़ा सा भाग निकालना, जिसे सर्जरी, सर्जिकल रिसेक्शन हम कहते हैं।
हम्म
पर अगर वो वो सर्जरी के लिए फिट ही नहीं है तो फिर अननेसेसरी स्क्रीनिंग करने का कुछ मतलब नहीं है।
राइट।
So foremost of course most important है कि वो अगर Lung Cancer डिटेक्ट होता है तो वो सर्जरी के लिए फिट होने चाहिए।
आपने एक बहुत अच्छी बात बताई, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग इसको एक्सक्यूज़ की तरह भी ले सकते हैं। बोले डॉक्टर साहब हम तो बीस सिगरेट पीते ही नहीं है दिन का, तो हम क्या करें? मतलब जो एक दो वाले हैं क्या वो भी रिस्क पे हैं या इक्वली रिस्क पे हैं या वो मुक्त हैं?
सो, एक दो सिगरेट्स पर डे के लिए टू बी ऑनेस्ट हमारे पास कुछ डेटा नहीं है कि बताने को कि ये ज़्यादा रिस्क पे है या नहीं, क्योंकि कोई भी स्क्रीनिंग प्रोग्राम में हम अक्रॉस द you know सबका तो सीटी स्कैन नहीं कर सकते, क्योंकि कोई भी स्क्रीनिंग प्रोग्राम में बेनिफिट वर्सेस रिस्क के भी हमें वो देखना पड़ता है।
हम्म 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 हम्म
और जितने हमें कैंसर्स, ऐसा नहीं कि you know हम हज़ारों स्कैन कर रहे हैं और एक पिकअप कर रहे हैं।
राइट।
जो इत, इतना स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया के बाद भी यूएस में जो स्टडी हुआ था, 320 स्कैन करने के बाद उन्हें एक Lung Cancer मिला था।
ओह।
So as compare to breast cancer जिसमें हम 600 साढ़े छः सौ मैमोग्राम करते हैं तो एक ब्रेस्ट कैंसर पिकअप करते हैं।
Okay. ओह!
So as of now so मैं कोई भी वे में ये ये नहीं बोल रही हूँ कि जो एक दो सिगरेट पीते हैं वो पीते रहिए, बहुत ख़तरनाक है।
खतरनाक है भाई।
सिर्फ Lung Cancer नहीं, स्मोकिंग तो हर एक ऑर्गन को इन्वॉल्व करता है। सो uh, तो वो तो एक कम्प्लीटली डिफरेंट विषय है।
राइट।
पर स्पेसिफिकली अगर हम सिर्फ Lung Cancer की बात करें तो हमें हाई रिस्क इंडिविजुअल्स को टारगेट करना ज़रूरी है एट द मोमेंट, जो which would fall into the category जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है।
हम्म, हम्म, हम्म। राइट। डॉक्टर साहब, एक और सवाल मेरा आपसे ये है कि ये जो लो डोज सीटी स्कैन है, ये क्या कितना महंगा है और कितना एक्सेसिबल है और कितना टाइम लगता है इसको करने में?
So let's come to the first part, cost. तो कॉस्ट तो uh, उसकी बहुत वेरिएबल है, प्राइवेट सेक्टर में अलग है, पब्लिक सेक्टर में।
हम्म। तो भी एक रेंज अगर किसी को जानना हो तो?
सो प्राइवेट सेक्टर में it can cost anywhere from say three thousand to six thousand rupees. Public sector में तो वैसे भी फ्री होता है।
Okay।
Low dose CT scan normal CT scan machine में ही होता है, उसमें सिर्फ वो uh, जो डोज यूज़ करते हैं, जो हम एम एस वी यूनिट्स कहते हैं, तो नॉर्मल सीटी स्कैन में अराउंड चार से पाँच होता है, लो डोज में वो वन पॉइंट फोर के आसपास होता है। सो uh, वो करना मुश्किल नहीं है।
हम्म।
uh, तीसरा समय तो जैसे नॉर्मल सीटी स्कैन को एक दो मिनट लगता है, वैसे ही इसमें भी एक दो मिनट लगता है, पर उसे करने का एक तरीका होता है। और दूसरा कि जो रेडियोलॉजिस्ट होते हैं उसमें वो पढ़ने के लिए माहिर होने चाहिए।
हम्म।
सो, क्योंकि वो जो छोटे-छोटे नॉड्यूल्स हमें मिलते हैं सीटी स्कैन पे, वो उन्हें पिकअप करना, वो उन्हें पढ़ना कि ये कैंसर जैसा दिख रहा है या you know cancer नहीं है, बिनाइन, क्योंकि majority nodules almost ninety five percent of these nodules benign रहेंगे, कैंसर नहीं रहेंगे।
हम्म। ओके।
तो वो पिकअप करना उतनी हमारे रेडियोलॉजिस्ट में क्षमता भी होनी चाहिए। सो स्पेसिफिकली जब ये सब स्टडीज़ वेस्ट में होती है तो रेडियोलॉजिस्ट को ट्रेनिंग दी जाती है कि ये ये स्पेसिफिक सीटीज़ कैसे पढ़ने हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
सो uh, वो भी हमारे देश में एक दूसरा एक बाधा है, because the radiologist also need to be trained well to read these CT scans.
Right. खैर, बाधाएं हैं और रहेंगी, लेकिन हम मुश्किलों का सामना करते रहेंगे और आपके साथ आते रहेंगे और सारे स्पेशलिस्ट को लेकर। आप कहीं मत जाइएगा, हम फिर मिलेंगे डॉक्टर साहब आपसे। आप देख रहे हैं मुझे यानी कि Vivek Sharma Social Entrepreneur को with Dr. Radhika Banka. Thank you.